नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ महारश्टर स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स पार्ट फर्स्ट अलजब्रा चप्रट नमबर थर्ड पॉलिनॉमेस में सिंथेटिक डिविजन और लीनियर डिविजन मेत्ड़ पे कोशन्स इससे पहले के वीडियो में हो चुके हैं तो जो प्रेक्टिस इट 3.3 था उसमें क्वेशन नमबर 5 और 6 आपको ही स्वाल करना है अगर उसमें कुछ डिविकल्टी आ रही हो तो आप वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं तो हम मैं वीडियो उसके बना के आपको बेश सकता हूँ तो मुझे तो ऐसे लग रहा है कि जितने क्वेशन हमने जैसे स्वाल के हैं उस हिसाब से क्वेशन नमबर 5 और 6 आपको आराम से स्वाल करने आना चाहिए तो अब जो next point है वो है value of the polynomial at given point variable की कोई value दी गई है उस value के लिए polynomial की value find करनी है तो कैसे value find करनी है यह आम इस video में सीखेंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरुद हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं तो वेले आप दो पॉलिनॉमियल क्या होते हैं अगर कोई पॉलिनॉमियल है, सबोस हमें एक एक्जम्पल लेते हैं एक स्कार प्लस टुई एक्स प्लस बन, यह पॉलिनॉमियल है तो इस पॉलिनॉमियल का जो नाम होता है वेरियबल एक्स है तो पॉलिनॉमियल पी इन वेरियबल एक्स तो इसे हैसे लिखना है P of X is equal to X square plus 2X plus 1 अब इस polynomial की value X के different values के लिए different हो सकती है या same भी हो सकती है कि suppose X की value हमने 0 ली या फिर 1 ली अब X की value 0 लेनी है तो यहाँ पे X के जगह पे हमें 0 लिखना है तो P of 0 तो यह जो value होगी value of polynomial P at X equal to 0 तो प्रेक्टिसेट 3.4 question number 1 for X equal to 0 find the value of X square minus 5X plus 5 तो अब हमें यहाँ पे suppose जो पल्नामिल दिया गया है वो let P of X be the पल्नामिल अगर यह पल्नामिल suppose P of X है तो P of X is equal to X square minus 5X plus 5 अब हमें value find करने है X की value 0 हो तब पल्नामिल की value तो P of 0 P of 0 is equal to 0 square minus 5 into 0 plus 5 5 into 0 plus 5 अब 0 का square 0 होगा minus 5 into 0 0 minus 0 0 होगा plus 5 0 plus 5 value हो जाएगी 5 question number 2 है if P of Y is equal to Y square minus 3 into square root of 2 into Y plus 1 then find P of 3 into square root of 2 तो जहाँ पे Y है वहाँ पे हमें 3 square root of 2 value substitute करनी है तो suppose हम P of Y यहाँ पे ले है P of Y is equal to Y square minus 3 into square root of 2 Y plus 1 तो P of Y की value है 3 into square root of 2 is equal to Y square यह होगा 3 square root of 2 का square minus 3 into square root of 2 into Y Y की value 3 square root of 2 plus 1 तो अब तो आप से square जो है वो bracket का 3 का भी square है 9 और square root of 2 का भी square है अब square root के लिए एक rule है square root of A है और उसका square है तो यह दोनो numbers cancel होकर A हो जाता है क्योंकि square root और square यह दोनो एक दुसरे के opposite operations हैं वो cancel हो जाते हैं आपस में और A यहाँ पे रह जाता है तो square root of 2 का square अगर हम लेते हैं तो यहाँ पे भी square root cancel 2 3 के साथ 3 का square के साथ multiplication में 2 रहेगा या फिर हम ऐसे कर सकता हैं इसी मितल को 3 square into square root of 2 का square 3 का square 9 लिखिए फिर root 2 का square 2 लिखिए माइनस अब यहाँ पे multiply करना है तो rational का rational के साथ 3 into 3 9 square root of 2 into square root of 2 तो square root of 2 into square root of 2 square root of 2 का square होगा और यहाँ पे भी square और square root cancel 2 ही आएगा प्लस 1 अब 9 into 2 18 यहाँ पे भी multiply पहले करना है बाड मास रूल के इस अब से 9 into 2 18 प्लस 1 तो 18 मैनिस 18 0 0 प्लस 1 अंसर होगा 1 तो बाड मास रूल में पहले additional subtraction से पहले हमें multiplication और division जो पहले है left hand side से वो solve करना पड़ता है next question question number 3 देखे if p of em is equal to em cube plus 2 em square minus em plus 10 then p of a plus p of minus a is equal to question mark अब पहले हमें p of a की value find करनी है फिर उसके बाद p of minus a और इन दोनों के हमें addition करनी है तो हम पहले p of em जो है वो ही यहाँ पर पॉल्ला में लिखना है फिर next step में हमें p of a की value find करनी है तो p of em की value हमें a रिखनी है तो यहाँ पर a का cube plus 2 into a square minus a plus 10 अब p of minus a तो p of minus a मतलब जहाँ पर em है वहाँ पर minus a substitute करना है तो em cube है तो minus a का cube minus a cube plus 2 into em का square मतलब minus a का square minus अब em हमें negative है तो bracket में लिखना है क्योंकि 2 minus 1 साथ यहाँ पर आ गए है और plus 10 आगे लिखना है तो इसे हमें simplify करना है यहाँ पर तो minus का जो square है sorry जो cube है negative का cube negative ही आता है तो minus का cube यहाँ पर minus ही होगा और a का cube a cube होगा फिर plus 2 into minus a का square positive होता है तो plus into plus plus यहाँ पर a का square होगा अब यह दो जो sine है इनका में multiply करना है तो minus into minus plus a plus 10 तो a होगे value यह value होगे p of minus a तो अब हमें p of a plus p of minus a इनकी addition find करने है तो p of a की value देखे p of a की जो value है यही पर लनावल a cube plus 2 a square minus a plus 10 प्लस p of minus a p of minus a यह है minus a cube plus 2 a square plus a plus 10 अब देखे plus से bracket को multiply करें और यहाँ पर भी इस bracket के बाहर plus sign है दोनों bracket को plus से अगर हम multiply करते हैं तो sign किसी का भी change नहीं होगा तो जो सभी terms हैं वो as it is यहाँ पर रहेंगी plus a cube plus 2 a square minus a plus 10 minus a cube plus 2 a square plus a plus 10 अब जिनका भी sign different है वो cancel हो जाएंगे plus a cube minus a cube cancel plus 2 a square plus 2 a square तो यहाँ हमें इस साथ में लिखना है 2 a square plus 2 a square minus 1 a plus 1 a cancel plus 10 plus 10 तो जो answer होगा 2 a square plus 2 a square 4 a square plus 10 plus 10 20 4 a square plus 20 question number 4 है if p of y is equal to 2 y cube minus 6 y square minus 6 y plus 7 then find p of 2 तो p of 2 find करने के लिए जहाँ पर y है वहाँ पर हमें 2 लिखना है तो p of 2 is equal to 2 into 2 cube minus 6 into 2 square minus 5 into 2 plus 7 अब पहले यहाँ पर cube और फिर उसके बाद multiplication यहाँ पर square into multiplication यहाँ पर multiplication स्वाल करना होता है तो 2 का cube होगा 8 8 into 2 16 minus 2 का square 4 4 into 6 24 minus इनका multiplication 5 into 2 10 plus 7 अब इन दोनों नंबर्स में अलग-अलग साइन है plus minus तो subtraction होगा 24 minus 16 तो यह होगा 8 greater number का साइन minus minus 8 minus 10 plus 7 तो same साइन addition करने है तो minus 18 और plus 7 तो minus 18 plus 7 minus 11 हो जाएगा different साइन तो subtraction तो यह होगी value यह होगी value polynomial की given point के लिए तो जो p of 2 है मतलब value of the polynomial p at point 2 जो variable है उसकी value 2 यहाँ पे substitute करके हमें value find करनी है तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों आगे का जो part होगा वो है remainder theorem जो की इसी value of the polynomial पे ही different है remainder theorem और factor theorem यह दो theorem जो हैं वो हम आगे आने वाले वीडियो में explain करेंगे तो thank you तोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद